हेलो गाईज, स्वागत है आप सभी को मेरी यूटुब चैनल एनेस ग्यान में तो गाईज, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि किसी भी अप्लिकेशन के बैक्राउंड में अपना फोटो कैसे लगाए जी हाँ गाईज, अगर आप भी किसी भी अप्लिकेशन के बैक्राउंड में अपना फोटो लगा कर दिखाने चाहते हैं अपने मोबाईल में तो इस वीडियो में लास तक देखते रहिएगा तो जैसे मैं यहां पर प्लेश्टर को ओपन करता हूं अब यहां पर आपको सर्च कर देना है डिजाइनर टूल्स तो यहां पर मैं सर्च कर देता हूं डिजाइनर टूल्स तो यहां पर आपको कुछी इस पर करकर भी इंस्टॉल हो चुका है तो चलिए हम इसको फिदे ओपिन कर देते हैं बहुत यह असान है फोल्ट वाल्पेपर लगाना किसी भी एप्लिकेशन के बैग्राउंड में तो आपको यहां पर क्या करना है यह वाला सिफ्टम आपको जो है यहां पर तो नीचे आजाना है पर यह फोटो चूज कर लेता हूं कर लगा सिंपली आपको दिखाने के लिए तो यह इसको मैं चूज कर लिया इसके बाद आपको यहां पर यह वाला फूल कर देना है आपको फूल कर देना है ताकि अच्छे से थोड़ा दिखे तो यहां पर फूल करने के बाद आपको य यहां पर एक application आपको यहां पर इसको ओन कर देना है designer tools को तो यहां पर ओन कर दिया इस बाद बैक चलाता हूं बैक चलाने के बाद आप देख सते हैं यहां पर photo जो है मेरा background में दिखने लग रहा है तो आभी जो आप इसको cut कर देता हूं अब यहां पर किसी भी application को आप open कर तो यहां पर simply my file manager को open करता हूं तो आप देख सकते हैं यहां पर background में मेरा photo लगाया हूँ दिख रहा है किसी भी application को open करेंगे सब कुछ यहां पर background में दिख जाएगा आपका photo जो लगाया हूँ तो यहां पर जैसे में कोई भी application को मैं open करता हूं तो जो background वह फोटो है जो पर चाफी अच्छा भी लग रहा है तो इस तरह करके आप अपने mobile में कीशी भी photos को अपने background में कीशी भी application के background में लगा सकते हैं तो अब बत कर लेते हैं कि यह application कैसे काम करता है जो दोस्तो यह application अपने जो photo लगाते हैं तो यह हर जगा दिखाई देगा ऐसा काम करता है त तो ऐसे आप अपने भी मुबाइल में बैग्राउंड में अपना फोटो लगा सकते हैं और अपने दोस्तों को भी दिखा सकते हैं कि हा मैंने ऐसे करके अपना फोटो लगाया है और आप कुछ भी करते रहो यहाँ पर कटने वाला यह सब नहीं है तो कैसा लगा हमारा वीडि वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई